अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my YouTube channel. In this video we are going to discuss insect abdomen. इससे पहले हम डिस्कस कर चुके हैं insect head and thorax. हम हमें पता है कि insects जो हैं उनके थ्री बॉडी पार्ट्स होते हैं, हेड, thorax एंड abdomen. तो आज हम थर्ड बॉडी पार्ट को डिस्कस करने वाले हैं। Insect abdomen के बेसिकली कितने सेगमेंट्स होते हैं? 11 टू 12। प्रिमिटिवली जो सेगमेंट्स थे ना वो 11 थे, ठीक है, लेकिन जैसे जैसे एवोल्यूशन हुई तो कुछ सेगमेंट्स जो हैं वो फ्यूज़ हो गए। कैसे, मतलब जो thorax है उसके साथ फ्यूज़ हो गए। अच्छा, और 11 सेगमेंट भी रिड्यूस हो गया, 11 सेगमेंट डिवाइड हो गया टू लोब्स में, जो कि अराउंड the anus present है। यहाँ पे आपको टू लोब्स नज़र आ रहे हैं। अच्छा, अब 11 सेगमेंट जो है उसमें तीन प्लेट्स भी होती हैं, उनके नाम हैं, एक एपीप्रोक्ट है, ठीक है, जो डोर्सल साइड पे होती है एनस के, दो जो हैं पैराप्रोक्ट्स हैं जो लेटरल साइड पे हैं। लेटरल साइड आपको पता है साइड वाली होती हैं, ये बेसिकली जो इसकी साइड्स हैं ना वो लेटरल एरिया है, जो नीचे वाला एरिया है वो वेंट्रल है, जो ऊपर वाला है वो डोर्सल है। अच्छा, टेरिगॉट्स की अगर हम बात करें तो उनमें जो नाइन्थ सेगमेंट है वो मॉडिफाइड होता है ओविपोजिटर और गोनोपोर में, ठीक हो गया। और जो मेल है ना insects, वहाँ पे नाइन्थ सेगमेंट पे क्या होता है, एडिगस, जो कि मेल का कॉपुलेटरी आर्गन है, ठीक है। उसके अलावा ये जो abdomen होती है ना, यहाँ पे लेस स्क्लेरोटाइजेशन होती है, यानी ये इतनी ज़्यादा हार्ड नहीं होती। यहाँ पे इंसेक्ट का जो एक्सोस्केलेटन है उसमें स्क्लेरोटाइजेशन का जो प्रोसेस है वो कम हुआ होता है। इसके अलावा abdomen पे कुछ अपेंडेजेस भी प्रेजेंट होते हैं जो अभी हम नेक्स्ट डिटेल में देखेंगे। इसके अलावा abdomen जो है वो बियर करती है एक्सटर्नल जेनिटेलिया। इसके अलावा जो टर्मिनल सेगमेंट है ना वहाँ पे स्पेसिफिक स्ट्रक्चर हो सकते हैं, जैसे सरसाए है। हाइमेनोप्टेरन्स की बात करें तो उनमें क्या होता है कि जो फर्स्ट एब्डोमिनल सेगमेंट है ना वो फ्यूज़ होता है thorax के साथ, यानी यहाँ पे जो फर्स्ट एब्डोमिनल सेगमेंट है वो thorax के साथ फ्यूज़ होगा और एक नैरो लॉन्ग स्ट्रक्चर बना लेगा, इस तरह का एक स्ट्रक्चर बन जाता है जिसे हम क्या कहते हैं, पेट्यूल। यहाँ पे आप देख सकते हैं फर्स्ट सेगमेंट जो है वो फ्यूज़ है thorax के साथ और क्या बना रहा है, पेट्यूल बना रहा है। इसके अलावा टेल्सन जो है ये मेम्ब्रेन होती है जो इंसेक्ट के लास्ट कह लें एनस जो होता है उसको सराउंड कर रही होती है। यहाँ पे देखें टेल्सन आपको नज़र आ रहा है। अब ज़रा इसको रिवाइज़ करते हैं, हमने अभी तक क्या देखा कि insect abdomen के टेन टू इलेवन सेगमेंट्स हो सकते हैं या इलेवन टू ट्वेल्व हो सकते हैं, डिपेंड करता है इंसेक्ट पे। एवोल्यूशन के दौरान जो सेगमेंट है उनका नंबर कम हो गया है। अलेवन सेगमेंट जो है वो बेसिकली रिड्यूस हो गया है, उसमें तीन प्लेट्स होती हैं, वन एपीप्रोक्ट है, दो जो है पैराप्रोक्ट हैं। एपीप्रोक्ट डार्सल साइड पे है, पैराप्रोक्ट लेटरल साइड पे है।
उसके अलावा नाइन्थ सेगमेंट जो फीमेल होती हैं उनमें ओविपोजिटर और गोनोपोर बनता है, जबकि जो मेल है उसमें एडिगस बनता है। इसके अलावा जो abdomen है उसकी इतनी ज़्यादा स्क्लेरोटाइजेशन नहीं होती। उसके अलावा इसमें कुछ सेगमेंट्स भी प्रेजेंट होते हैं और एक्सटर्नल जेनिटेलिया प्रेजेंट होता है। टर्मिनल सेगमेंट जो होता है abdomen का उसे हम सरसाई भी कहते हैं, उसमें अपेंडेजेस होते हैं, ठीक है, जिसे हम सरसाई कहते हैं। हाइमेनोप्टेरा में क्या होता है कि फर्स्ट एब्डोमिनल सेगमेंट किसके साथ मिल जाता है, thorax के साथ मिल जाता है और वो क्या बना लेते हैं, petiole, जो कि एक लॉन्ग स्ट्रक्चर यहाँ आप पिक्चर में देख सकते हैं। इसके बाद टेल्सन है, टेल्सन बेसिकली मेम्ब्रेन है जो एनस को सराउंड कर रही है। अब हमने देखना है मॉडिफिकेशंस क्या हैं insect abdomen की। उसमें सबसे पहले हम फोकस करेंगे फर्स्ट एब्डोमिनल सेगमेंट में। टेरिगोट्स हैं, यानी ऐसे insects जिनके विंग्स होते हैं, उनमें फर्स्ट एब्डोमिनल सेगमेंट जो है वो किसके साथ जुड़ा होता है, मेटाथोरैक्स के साथ। अच्छा जी, प्रोथोरैक्स, मीजोथोरैक्स एंड मेटाथोरैक्स, यानी जो thorax का लास्ट वाला पार्ट है उसके साथ फर्स्ट एब्डोमिनल सेगमेंट जो है उसके अमल कह लें कि वो ना उसके साथ मिला होता है। इसके अलावा अडल्ट टेरिगोट्स जो हैं उनमें abdominal segment anterior to those that bear external genitalia. External genitalia के जो इंटीरियर साइड पे सेगमेंट्स होते हैं वो सिंपल होते हैं और यूनिफॉर्म होते हैं। हाइमेनोप्टेरा में आपको पता है क्या होता है कि फर्स्ट एब्डोमिनल सेगमेंट मिल जाता है thorax के लास्ट सेगमेंट के साथ और क्या बना लेते हैं, petiole. टेल्सन आपको पता है बेसिकली ये एनस को सराउंड करती है, लेकिन ओडोनेटा एनस में क्या होता है, उसमें तीन स्मॉल प्लेट्स होती हैं। यहाँ पे देखें ओडोनेटा एनस, ये बेसिकली टेल्सन दिखाया गया है, ठीक है। लेकिन ओडोनोटा की अगर हम बात करें तो उसमें क्या होता है, एनस राउंड होता है थ्री स्मॉल प्लेट से। उसके अभी हमने देखा मॉडिफिकेशन क्या थी insect abdomen की। अब हम पढ़ेंगे वेरिएशंस क्या हैं insect abdomen में, यानी डिफरेंट insects में जो abdomen है वो डिफरेंट टाइप्स की होती है, कैसे कैसे होती है अभी हम ये देखेंगे। नंबर, सबसे पहला जो एब्डोमिनल सेगमेंट है उनका नंबर जो है वेरी करता है इंसेक्ट टू इंसेक्ट। जो कलम्बोला है ना उसमें सिक्स एब्डोमिनल सेगमेंट्स होते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो बाकी एट टेरिगोट्स यानी विदाउट विंग्स उनमें इलेवन एब्डोमिनल सेगमेंट्स होते हैं। और अगर टेरिगोट्स की बात करें तो उनमें टेन या उससे भी कम एब्डोमिनल सेगमेंट हो सकते हैं। कोलम्बोला में कितने थे, सिक्स, एट टेरिगोट्स में कितने हैं, इलेवन। और हायर फॉर्म्स की अगर हम बात करें तो उनमें टेन भी हो सकते हैं। साइज़ की बात करें तो इनका साइज़ बहुत स्मॉल हो सकता है, जैसे यहाँ पे देखें आप। इसके अलावा जो पैरासिटिक वेस्प है उसमें बहुत स्मॉल सी abdomen होती है, लेकिन अगर टर्माइट की हम बात करें तो उसमें बहुत ज़्यादा ऐसे बल्कि abdomen होती है। क्यों? क्योंकि टर्माइट जो है वो नंबर ऑफ एग्स प्रोड्यूस करके अपनी abdomen में रख लेती है, कह लें कि एनॉर्मस नंबर ऑफ एग्स। इस फिनोमिना को हम क्या कहते हैं, physogastry.
सो physogastry क्या है कि बेसिकली जो कह लें कि जो abdomen है टर्माइट की, वहाँ पे इनॉर्मस नंबर ऑफ एग्स होते हैं, यानी लातादाद वो एग्स प्रोड्यूस कर लेती है, जिसकी वजह से वो बल्कि सी नज़र आती है। अभी हमने कहा था कि insect abdomen पे ना अपेंडेजेस भी होते हैं। अब ये अपेंडेजेस कितनी तरह के हैं? ये बेसिकली होते हैं थ्री टाइप्स के। कौन कौन से? Pre genital abdominal appendages, abdominal appendages in larva, abdominal appendages on genital segments. So अब हम इनको वन बाय वन देखते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे प्री जेनिटल अब्डोमिनल अपेंडेजेस। इसमें पहला है स्टाइली। स्टाइली यहाँ पे देखें silverfish में। silverfish की जो रूडिमेंट्री लेग्स होती हैं या जिनका कोई रोल नहीं होता, rudimentary legs on ventral side of abdominal segment, यानी इसमें देखें ना ये ऐसी लेग्स हैं, स्टाइली बेसिकली रूडिमेंट्री लेग्स हैं जिनका कोई रोल नहीं होता, ठीक है। और ये कहाँ पे हैं? Ventral side of abdominal segment. Abdomen की जो वेंट्रल साइड है वहाँ पे रूडिमेंट्री लेग्स प्रेजेंट हैं silverfish में, थाइसोनोप्ट्रा, थाइसोनोरा में सॉरी, और उनमें क्या है, उन्हें हम क्या कहते हैं, स्टाइली कहते हैं। नेक्स्ट है कोलोफोर। कोलोफोर होता है कोलम्बोला में। यहाँ पे देखें कोलोफोर, फर्स्ट जो अब्डोमिनल सेगमेंट है ना उसकी वेंट्रल साइड पे एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है। यहाँ पे आपको मेरून कलर में नज़र आ रहा है कोलोफोर। फर्स्ट एब्डोमिनल सेगमेंट है, ठीक है, उसकी वेंट्रल साइड पे है और ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर है। सेकंड है टीनाकुलम। टीनाकुलम भी बेसिकली कोलम्बोला में है। ये थर्ड एब्डोमिनल सेगमेंट पे है और ये क्लैस्प के तौर पे काम कर रहा है। इसका स्ट्रक्चर आप देख के आपको पता चल जाता है ये क्लैस्प के तौर पे काम कर रहा है। नेक्स्ट है फुरकूला। फुरकूला भी कोलम्बोला में ही है। ये यहाँ पे आप देख सकते हैं ब्लू कलर में, ये एक स्पाइक है, ठीक है, और ये फिफ्थ सेगमेंट पे है। हमने कहा कोलम्बोला में abdomen के कितने सेगमेंट होते हैं, सिक्स। फर्स्ट वन पे क्या है हमारे पास, कोलोफोर। थर्ड वन पे क्या है, टीनाकुलम। फिफ्थ वन पे क्या है, फुरकोला। उसके बाद एब्डोमिनल अपेंडेजेस की बात करें तो प्रोलेग्स, ये लेपिडोप्टेरा में होती हैं प्रोलेग्स, ठीक है। ये स्मॉल फ्लैशी स्ट्रक्चर्स हैं वेंट्रल साइड ऑफ abdomen, इन्हें हम प्रोलेग्स कहते हैं। यहाँ पे आप देख लें फॉल्स लेग और प्रोलेग्स। कॉर्निकल्स, कॉर्निकल्स प्रेजेंट हैं एफिड्स में, ठीक है। ये बेसिकली होते क्या है, पेयर होता है लोब लाइक प्रोजेक्शंस का पोस्टीरियर डार्सम ऑफ abdomen, और इन्हें हम क्या कहते हैं, एफिड्स कहते हैं। पेयर है लोब लाइक प्रोजेक्शंस का। नेक्स्ट है सरसाई, यहाँ पे आप देख सकते हैं पिंसर लाइक आर्गन्स है। ये पेयर्ड अपेंडेजेस हैं रियर मोस्ट सेगमेंट, यानी जो लास्ट सेगमेंट है वहाँ पे ये प्रेजेंट होते हैं।
एफीमेरोप्टेरा में बेसिकली ये प्रेजेंट हो सकते हैं। एपीप्रोक्ट, एपीप्रोक्ट जो है ना ये ब्रिसल टेल्स में देखें प्रेजेंट है। Third, uh, sorry tenth abdominal segment पे एक फिलामेंट होता है, उसे हम क्या कहते हैं? एपीप्रोक्ट। ओडोनेटा जो है उनमें है पैराप्रोक्ट। पैराप्रोक्ट बेसिकली क्या है कि प्लेट लाइक स्ट्रक्चर्स हैं, ठीक है, पेयर्ड हैं ये भी। और ये जो है ना टिप जो abdomen की है वहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, यानी जहाँ पे वो एंड हो रही है वहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट हम इसमें देखेंगे genital structures and appendages. Reproductive terminal abdominal appendages generally include eight and nine segment, यानी ये कहाँ पे हो सकते हैं? एट या नाइन सेगमेंट पे, मेल में। Part of ninth segment usually combined with appendages of ninth segment and sometimes with the tenth segment. यानी क्या होता है कि नाइन्थ सेगमेंट का जो पार्ट है वो बा-, बाकी नाइन सेगमेंट के साथ या फिर जो टेंथ सेगमेंट के प-, है ना उसके साथ वो फ्यूज़ हो जाता है और क्या बनाता है? Male copulatory organ. Part of ninth segment किसके साथ कंबाइन होता है? अपेंडेजेस ऑफ नाइन्थ सेगमेंट के साथ, और इसके कभी-कभी टेंथ सेगमेंट के साथ भी कंबाइन हो जाता है और क्या बनाता है? कपुलेटरी आर्गन। कपुलेटरी आर्गन किस किस पे कंसिस्ट करता है? इंट्रोमिटेंट आर्गन पे और एसेसरी स्ट्रक्चर्स पे। अच्छा, बेसिक एलिमेंट जो हैं वो फेलिक लोब्स हैं। फेलिक लोब कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं? Ventral surface of ninth segment. अच्छा, फेलिक लोब क्या बनाते हैं? फेलोमेयर। इनमें एक होता है पैरामियर और सेकंड होता है मीजोमेयर। जो मीजोमेयर होता है वो फ्यूज़ हो जाता है, ठीक है, और वो क्या बनाता है? एडिगस, जो कि बेसिकली इंट्रोमिटेंट आर्गन है। उसके बाद जो एजैकुलेटरी डक्ट होती है ना, ये देखें, ये कंटिन्यूस होती है इनर वॉल ऑफ एडिगस के साथ और इसे हम क्या कहते हैं? एंडोफेलस। यहाँ पे देखें, ये देखें एंडोफेलस। अच्छा, ये डक्ट की जो ओपनिंग होती है ये होती है जी टिप ऑफ एडिगस पे। यहाँ पे आपको नज़र आ रहा है ओपनिंग जो है कहाँ पे है? टिप ऑफ एडिगस पे, जिसे हम क्या कहते हैं? फेलोट्रीम। ज़रा इसको रिवाइज कर लेते हैं। मेल जेनिटेलिया के बेसिक एलिमेंट कौन से हैं? फेलिक्लोब्स। फेलिक्लोब्स कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं? Ventral surface of ninth segment. और वो क्या बनाते हैं? फेलोमेयर्स। फेलोमेयर कितनी तरह के होते हैं? दो तरह के, मीजोमेयर एंड पैरामेयर। पैरामेयर बाहर वाली साइड पे है, ठीक है, मीजोमेयर इनर पेयर है। मीजोमेयर बेसिकली फ्यूज होके क्या बनाता है? एडिगस। उसके अलावा एजैकुलेटरी डक्ट जो है वो एडिगस के साथ कंटिन्यूस होती है और उसे हम क्या कहते हैं? एंडोफेलस। इसकी जो ओपनिंग होती है उसे हम क्या कहते हैं? फेलोट्रीम। इसके बाद अगर हम फीमेल की बात करें तो इनमें क्या होता है? ओवीपोजिटर होता है, जो बेसिकली एग लेइंग आर्गन है। इसके अलावा टू पेयर होते हैं वेल्वीफर्स के। इनमें से एक पेयर जो है उसमें ब्लेड्स होते हैं और सेकंड में सेकंड वेल्वीफर जो है वो भी बेयर करता है वेल्वा एंड डोर्सल पेयर जो है वो भी बेयर करते हैं थर्ड वेल्वा। अच्छा, फर्स्ट एंड सेकंड जो हैं वो क्या बनाते हैं, पियर्सिंग आर्गन बनाते हैं with the inner channel down, जहाँ से एग्स जो हैं वो पास हो जाते हैं। ठीक हो गया। बहुत से ऐसे insects होते हैं उनमें क्या होता है कि उनमें ना ओविपोजिटर होता ही नहीं है। इसके अलावा गोनोपोर बेसिकली जेनिटल ओपनिंग है, ये एक अपेंडेजेस नहीं है और ये सेवन्थ एब्डोमिनल सेगमेंट पे प्रेजेंट होती है।